Super tasty spongy Marwari kadhi pakora की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। अगर आप सभी को मेरी मेहनत पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, मैं एक बाउल ले ली हूँ, उसमें हमें दो चम्मच बेसन डाल लेना है। थोड़ी सी मैं यहाँ पे Haldi powder डाल दूँगी और इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो मैं यहाँ पे आधा कप पानी का इस्तेमाल करूँगी। तो मैं यहाँ पे आधा कप पानी ले ली हूँ और थोड़ा थोड़ा हमें पहले पानी डालना है। हमें विदाउट लम्स बैटर बनाकर तैयार कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे पहले आधा कप पानी का इस्तेमाल किया और थोड़ा सा पानी डालकर हमें मिक्स कर लेना है। अब मैं यहाँ पे छाछ का इस्तेमाल करूँगी, लस्सी, जिसे हम Buttermilk भी कहते हैं। तो आप चाहे तो यहाँ पे दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लस्सी ले लिया है और ये 500 सौ एम एल लस्सी है। तो मैं इसमें अच्छी तरह से डालकर इसे विदाउट लम्स बैटर बनाकर तैयार करूँगी। एक कप मैं यहाँ पे पानी का भी इस्तेमाल कर रही हूँ। ये आपकी चॉइस है, आपको गाढ़ी पसंद हो तो आप पानी का इस्तेमाल ना करें। तो मैं इसे अच्छी तरह से पहले फेंट लूँगी। तो चलिए, मैंने इसे विदाउट लम्स फेंट कर तैयार कर लिया है। एक पैन को हमें रख देना है गर्म होने के लिए। उसमें हमें डाल लेना है दो चम्मच घी। तो मैं यहाँ पे देसी घी डाल रही हूँ। मारवाड़ी स्टाइल से कढ़ी बना रहे हैं तो घी का ही इस्तेमाल कीजिएगा। Dry chilli डाल लिया है मैंने, सूखी लाल मिर्च और कढ़ी के पत्ते। फिर यहाँ पे मैंने ले लिया है एक चम्मच साबुत धनिया, सूखा धनिया है ये। धनिया के बीज जो होते हैं उसे क्रश करके डालिएगा, बिल्कुल अच्छी तरह से तोड़ कर डालिएगा। फिर मैंने यहाँ पे ले लिए हैं सरसों के दाने, आधा छोटे चम्मच, और आधा छोटे चम्मच मैंने ले लिया है Ajwain और इन्हें भी डाल दिया है। एक पिंच मैंने ले लिया है मेथी के दाने। इन सभी चीज़ को डाल करके बनाइएगा, आपकी कढ़ी तो बहुत ही मस्त बन करके तैयार होगी। यह तरीका देख लिए ना फ्रेंड्स, तो आप हर बार इसी तरह से कढ़ी बनाएंगे। तो चलिए फ्लेम को मीडियम रखिए और इसे हल्का सा हमें रोस्ट कर लेना है, बिल्कुल हल्का सा, ज़्यादा जलाने की ज़रूरत नहीं है। अब इस स्टेज पे हमें क्या करना है, डाल देना है कढ़ी वाले बैटर को। तो चलिए मैं यहाँ पे पहले बैटर को डाल देती हूँ। जो हमने अभी बना करके तैयार किया है उसे हमें डाल देना है। फ्लेम को यहाँ पे हमें करना है मीडियम। तो मीडियम फ्लेम पे ही पहले आप बनाइएगा और इसे लगातार मिक्स करते रहिएगा। आप इसे मिक्स करना बिल्कुल भी नहीं छोड़िएगा। अगर आप छोड़ दीजिएगा तो कई बार कढ़ी फट जाती है। तो यहाँ पे फ्लेम को मीडियम ही रखिएगा, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। और इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा, मैंने अभी नमक का इस्तेमाल नहीं किया। अब वो मैंने क्यों नहीं किया ये मैं आपको बताऊँगी। तो कढ़ी को हमें इस तरह से लगातार मिक्स करते रहना है जब तक कि इसमें एक उबाल ना आ जाए। एक उबाल आने के बाद आप फ्लेम को लो कर सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं, इस तरह से हमें एक हाथ से रोटेट करते रहना, मिक्स करते रहना, इसे छोड़ना नहीं है जब तक एक उबाल ना आ जाए। तो देखिए यहाँ पे अभी मैं आपको दिखा रही हूँ, एक उबाल आ चुके हैं। फ्लेम को मैंने अब यहाँ पे लो कर दिया है। अब लो फ्लेम पे हमें कढ़ी को अच्छी तरह से पकाना है। तो चलिए इसे जब तक पकने देते हैं, इतने में कर लेते हैं स्पंजी और फ्लफी पकौड़े की तैयारी। तो मैंने यहाँ पे तीन से चार बड़े चम्मच बेसन ले लिए हैं, उसमें थोड़ी सी Red chilli powder और थोड़ी सी Haldi powder डाल दिया है। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिएगा अकॉर्डिंग टू टेस्ट, और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है। तो पानी का इस्तेमाल आप ज़्यादा ना करें, थोड़ा-थोड़ा हमें पानी डालना है और इसे हाथों की सहायता से बिल्कुल अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। हाथों की सहायता से अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हमें स्मूथ सा इसे बहुत ही अच्छा सा स्मूथ सा, जैसे हम पकौड़े का बैटर बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह का हमें बनाना है। यहाँ पे पतला बैटर बनाना नहीं है, बिल्कुल देखते जाइए स्टेप बाय स्टेप फ्रेंड्स। बहुत ही टेस्टी और स्पंजी ये पकौड़ा बनकर के तैयार होगा। बिल्कुल इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डालिएगा। अगर आपको ये थोड़ी सी गाढ़ी लग रही हो, फेंटने में प्रॉब्लम हो रही हो, तो एक दो बूंद पानी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आधा कप से भी कम पानी का इस्तेमाल किया है। बिल्कुल इस तरह से हमें फेंटते हुए बनाना है। अब आपको पता कैसे चलेगा कि आपने बहुत ही अच्छी तरह से फेंट लिया है इस पकौड़े वाली बैटर को, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। देखना, एक तो आप फेंटिएगा इसे दो से तीन मिनट के लिए लगातार अच्छी तरह से फेंटिएगा, ये बिल्कुल ही हल्का हो जाता है। तो अब हमें करना है, एक बाउल में ले लेना है पानी। तो चलिए एक बाउल में मैंने पानी ले लिया है, उसमें थोड़ा सा बैटर में से उठाइएगा और इस तरह से हमें डाल करके देख लेना है। तो देखिए जैसे ही डालेंगे तो ये बिल्कुल पानी के ऊपर आ जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि आपने बिल्कुल अच्छी तरह से पकौड़े की जो बैटर है वो बना करके तैयार कर लिए हैं। तो देखिए बिल्कुल परफेक्ट बैटर हमारा बनकर तैयार हो चुका है पकौड़ा बनने के लिए। तो चलिए इतने में थोड़े से कढ़ी को भी चेक कर लेते हैं, कढ़ी हमारी किस स्थिति में है। तो देखिए कढ़ी भी हमारी बिल्कुल मस्त पकने लग रही है और बहुत ही अच्छी सी इसमें से खुशबू आने लग रही है। तो चलिए अब मैं पकौड़े को फ्राई कर लेती हूँ। तो एक कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाल दिया है, सरसों के ऑयल में ही बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी पकौड़ा बनेगा। तो इस तरह से हाथों में मैंने थोड़ा सा पानी लगा लिया है। अब इस जब ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब इस तरह से बैटर उठाइएगा पकौड़े वाले और थोड़े-थोड़े करके हमें इस तरह से डाल देना है। फ्लेम को यहाँ पे मीडियम कर दीजिएगा। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो यहाँ पे फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा और इस तरह से हमें जितने भी पकौड़े इसमें आ सकते हैं उतने पकौड़े इस तरह से बना लीजिएगा और रोटेट कर दीजिएगा। बिल्कुल रोटेट करते हुए बनाइएगा, बहुत ही स्पंजी ये पकौड़ा बन करके तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। और इतनी टेस्टी ये कढ़ी लगेगी ना आपको खाने में। जब एक बार आप इस तरह से कढ़ी बना लीजिएगा तो आप हर स्टाइल भूल जाइएगा कढ़ी बनाने का। आप बार बार इसी तरह से बना करके कढ़ी खाइएगा और बहुत ही मस्त लगती है ये कढ़ी खाने में। तो एक बार ट्राई करना तो बनता है फ्रेंड्स, ज़रूर से ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। तो चलिए पकौड़े हमारे अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। बहुत ही टेस्टी और फ्लफी पकौड़ा बना है तो वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो चलिए अब मैं दिखा दे रही हूँ आपको। देखिए इस तरह से, देखिए कितनी स्पंजी लग रही है ना। मैं इसे तोड़ के दिखा रही हूँ। वाह सुपर, कितनी मस्त हमारी फ्लफी से पकौड़े बन करके तैयार हो चुके हैं। तो अब हमें इसे क्या करना है, रख देना है ये कढ़ी में। तो देखिए कढ़ी को इस तरह से मैंने फटाफट से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हमें डाल देना है पकौड़े को, एक एक करके सारे पकौड़े को डाल दीजिए। आज तो आपकी कढ़ी ज़बरदस्त बन करके तैयार होगी। अब देखिए यहाँ पे मैंने डाल दिया है नमक। नमक मैंने सबसे लास्ट में डाला है। तो नमक मैंने सबसे लास्ट में इसलिए डाला है कि मैं अगर पहले ही नमक डाल देती तो कढ़ी जो है ना वो खट्टी हो जाती। नमक के साथ जब भी आप कढ़ी को मिक्स कर दीजिएगा ना, दही वाली बना रहे हैं या फिर लस्सी वाली, तो अगर नमक आप साथ ही साथ मिक्स करके बनाइएगा तो गर्म होते होते वो लस्सी और कढ़ी जो होती है ना बनकर तैयार होती है वो खट्टी हो जाती है। इसलिए मैंने नमक का इस्तेमाल सबसे लास्ट में किया है। हमें ज़्यादा खट्टी दही पसंद नहीं है, खट्टी कढ़ी जो होती है ना वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो इसलिए मैंने सबसे लास्ट में नमक का इस्तेमाल किया है। तो मैं तो यही कहूँगी जब भी आपको कढ़ी बनानी हो लस्सी वाली या फिर दही वाली, तो आप सबसे लास्ट में वहाँ पे नमक का इस्तेमाल कीजिएगा। तो चलिए ये हमारा बनकर के तैयार हो चुका है पकौड़े रखने के बाद। अब मैं गैस को ऑफ़ कर दी हूँ, ऊपर से हरा धनिया डाल दी हूँ। अब चलिए इसे सर्व करने की बारी आ चुकी है। मैं एक बाउल ले ली हूँ, उसमें हमें फटाफट से कढ़ी को सर्व कर लेना है। अब आपकी ये चॉइस है, आप इसे चावल के साथ खाना पसंद करते हैं या फिर रोटी के साथ। तो देखिए अब मैं कट करके दिखा रही हूँ। वाओ, इसके अंदर तक, पकौड़े के अंदर तक बिल्कुल ही कढ़ी जा चुकी है, एकदम से फ्लफी हमारा ये पकौड़ा। कितना टेस्टी ये हमारी मारवाड़ी कढ़ी पकौड़ा बन करके तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मेरी गारंटी है अगर एक बार आप इस तरह से बना लीजिएगा ना तो हर बार इसी तरह से आप कढ़ी बना करके खाइएगा। बहुत ही मस्त ये कढ़ी बन करके तैयार हुई है। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगती है, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा मेरी हर रेसिपी को अपनी फैमिली वालों के साथ और अपने फ्रेंड ग्रुप्स में। चलिए मिलते हैं फिर से एक आसान और नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।